प्रधान मंत्री ने इसी 26 जनवरी पर फ्रेंच प्रेजडेंट मैकराउन साब को ऐसे चीव के स्टेदर बोलाया था। भारती जनता पार्टी की गर्वर्मेंट कुछ उनसे ही सीख लेती। आज बहुत बड़े प्रोटेस्ट फ्रांस में, जर्मनी में, नेदिलेंड्स में, आस्ट्रिया में, मेडरिट में, स्पेन में चल रहे हैं। प्रेजडेंट मैकराउन खुद किसानों के पास गए और उनको यकीन दलवाया कि आपकी हर बात हम सुनेंगे और मेरी गर्वर्मेंट आपका बकैदा तोर उसका हल करेगी। और वहां के किसानों ने तक कहीं एग्रेसिब पोस्टर वहां लिया, ट्रैक्टर्स लेकर के, आज के दिन मेडरिट और ब्रसल्स में, ट्रैक्टरों के साथ उन्होंने सारा शेहर बर दिया। आप दिली आप मुझे बताएं, हमारे लोगों ने अगर दिली की सरकार से बात करनी हो तो कहां करें, या तो उनके पास फाइर वेपन्स हो, उन्होंने लौ अपने हाथ में लिया हो, पीसफुल प्रिटेस्टर्स को आप रोक रहे हो, कितनी दफ़ा बारती जनता पार्टी ने रामलीला ग्राउंड्स बरी हैं, कितनी दफ़ा हमारी सरकारों में, जब किसान आए हैं, हमने उनको वेलकम किया, बोर्ड कलब तक पहुंचें, इन्दी पास्ट आप देख लीजिए, कितनी गर्मेंट्स होई, बड़े टकायड साब से लेकर, चौदी चरन सिंग जी त बड़े बड़े जो हमारी पार्टी के भी, जब हम उपजीशन में प्रोटेस्ट हुए, आपके तो बिलकुल पार्लिमेंट के बार तक लाकों लोग आ जाते रहें, आप मुझे बताएं, यहां तो बताएं कि उन्हों ने कुछ ऐसा काम किया है, लॉन डॉर्डर हाथ में लिया है, कोई गाड़ी हैं तोड़ी, कुछ ऐसा काम किया कि आपको रोकना पड़ा जी, इस मुस्ट अनफॉर्चनेट यह जो किया गया है, एक मैं एक और बात आपके नोटिस में लाना चाहता हूँ, और सेंट्रल गर्मेंट को भी मैं कहना चाहता हूँ, कि देखिए जो प्रो फार्मर्ट टुटर हैं जो किसानों की बात करते हैं, हिंदुस्तान के किसान की करते हैं, पंजाब के किसान की करते हैं, वो तो आपने ब्लॉक करने शुरू कर दिया जी, जो एंटी फार्मर हैं, और जिनका बहुत सारा तुलक और लिनिंग्स भी, रूलिंग करता हो इंडिन पुलीस सर्फिस का आफिसर भी हो आप दो मिनिट में उसको खालस्तानी एंटिनेशनल बोता देते हैं ये बात ये कंप्लीटली भूल गए कि जो पंजाबी हैं और विशेशता और जो सिख हैं उन्होंने देश की इजादी में जो नमाया रोल अदा किया प्रेस तो बहुत बेखुबी इसको जानती है सबसे आगए अगर देश की खातर काले पानी गए या फांसियों के फंदे गले में हसकर अपने डिलवाए तो पंजाबी सबसे आगए थै आज भी कोई महीने ऐसा नहीं गुजरता जहां पंजाबी या विशेश तोर हमारे सिक भाई जो हैं आम्ड फोसेज में वो नैशनल फ्लैग में लिपट कर हर महीने पंजाब किसी ना किसी गाउं या शेहर में पहुंचते हैं आप एक ऐसी पेट्रियोटिक कम्यूनिटी को आप एंटी नेशनल खालिस्तानी और ऐसा प्रॉपगेंड़ा आप कर रहे हो जिसके साथ मैं समयता हूँ एक बहुत गंपीर जिसे जितने हैंडल्स हैं जो बिलकुल कम्यूनिटी में जहर फलाने का काम कर रहे हैं उनको कंट्रोल करना चाहिए प्रो फार्मर हैंडल्स को कंट्रोल करने की जरूरत नहीं क्योंकि वो कोई एंटी नेशनल प्रॉपगेंड़ा नहीं कर रहे हैं वो प्रो फार्मर कर रह कोई भी एंटी नैशनल यांग कम्यूनिटीज में जहर रोगालने की बात करे का किसे का भी एंडल हो उसको नैशनल गर्वर्मेंट को रोकने की जरूरता है एक तो मैं यह कहना चाहता हूँ